आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमसे पूछा गया है कि गिवन ऑप्शंस में से फॉल्स फ्रूट कौन सा होता है। अब फॉल्स फ्रूट टर्म से हम क्या समझते हैं, इसके लिए हम मॉर्फोलॉजी के बारे में थोड़ा देखते हैं। हमें मालूम है कि जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उसमें फीमेल गैमीट या एग जो है वो ओव्यूल नाम के स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होता है और ये ओव्यूल ओवरी की वॉल में इनक्लोज रहते हैं। तो फर्टिलाइजेशन के बाद क्या देखेंगे कि एग तो मेल गैमीट के साथ फ्यूज कर गया और इसके बाद इसने एम्ब्रियो बना दिया। तो जो ओव्यूल है फर्टिलाइजेशन के बाद वो सीड नाम के स्ट्रक्चर में बदल जाते हैं और ओवरी राइप होने के बाद फ्रूट बन जाती है। तो यानी ओवरी से फ्रूट बन रहा है। तो ट्रू फ्रूट इस तरह के फ्रूट को हम कहेंगे जो ओवरी की राइपनिंग से बन रहा है फर्टिलाइजेशन के बाद। लेकिन कई बार हम देखते हैं कि फ्रूट की फॉर्मेशन में फ्लावर के अदर पार्ट्स भी इन्वॉल्व हैं। नॉर्मली फर्टिलाइजेशन के बाद इन फ्लावर के पार्ट्स को विदर हो जाना चाहिए, फॉल ऑफ हो जाना चाहिए, लेकिन फॉल्स फ्रूट के केस में हम देखेंगे कि ये जो पार्ट्स हैं ये फ्रूट की फॉर्मेशन में इन्वॉल्व हो रहे हैं और ओवरी के अलावा हमें फ्लावर के अदर पार्ट्स भी फ्रूट में राइपन्ड फॉर्म में मिल रहे हैं। अब अगर अपने ऑप्शंस को देखें, पहला हमें दिया हुआ है पोम। अब पोम किस टाइप का फ्रूट होता है, ये जनरली हमें रोजेसी फैमिली में मिलेगा। और अगर इसके कॉमन मेंबर्स की हम बात करें तो हमारे पास एप्पल और पेयर जैसे फ्रूट्स हो जाते हैं। इसमें हम देखते हैं कि हाफ इंफीरियर ओवरी से इस फ्रूट की फॉर्मेशन हो रही है। इसके बाद पेपो अगर देखें और हेस्पेरिडियम, ये दोनों जो हैं असल में बेरी के ही स्लाइटली मॉडिफाइड फॉर्म्स हैं। बेरी अगर हम देखें एक फ्लेशी टाइप का सिंपल फ्रूट होता है और पेपो किस टाइप की बेरी होती है जिसकी जो आउटर कवरिंग है या एक्सटीरियर है वो हार्डन्ड हो गया है, इसे हम पेपो कहते हैं, जो हमें कुकुरबिट्स में जनरली मिलेगा। और हेस्पेरिडियम के केस में हम क्या देखेंगे कि जो इसका छिलका है वो थिक या लेदरी हो जाता है, इसको हम राइंड का नाम देते हैं। और अंदर हमें इसका जूसी पार्ट मिलेगा या जो जूसी पल्प है वो इस छिलके के अंदर प्रेजेंट होगा। इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं तो जो सिट्रस फ्रूट्स होते हैं वो इसी तरह की मॉडिफाइड बेरी होते हैं। फिर ड्रूप अगेन हमारे पास एक सिंपल टाइप का इनडेहिसेंट फ्रूट है। इसमें हम देखते हैं कि जो इसका आउटर पार्ट होता है वो फ्लेशी होता है या एडिबल होता है और एज अ फ्रूट हम इसको ही यूज़ करते हैं। और ये आउटर फ्लेशी पार्ट एनक्लोज करे रहता है एक सिंगल हार्डन्ड या स्टोनी सीड को। इसका कॉमन एग्जाम्पल हमारे पास मैंगो हो जाता है। तो फॉल्स फ्रूट की जब बात करें, एप्पल और पेयर जैसे फ्रूट्स के लिए ये सही बात है, क्योंकि हम देखते हैं कि एप्पल में जो हम कंज्यूम करते हैं पार्ट, एप्पल का जो पल्प होता है वो असल में ओवरी नहीं फ्लावर के थैलेमस से बना हुआ है। और क्योंकि थैलेमस जनरली फ्रूट की फॉर्मेशन में इन्वॉल्व नहीं होता है, तो जब थैलेमस फ्रूट बना रहा है, इस फ्रूट को हम फॉल्स फ्रूट कहेंगे, जो हमें एप्पल और पेयर जैसे फ्रूट्स में देखने को मिलता है, क्योंकि ये फ्रूट पोम की कैटेगरी में आ जाते हैं। इसीलिए करेक्ट आंसर मार्क करेंगे which of the following is false fruit, option A pome.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।